आजकल स्टूडेंट्स के ऊपर पढ़ाई का बोझ और टेंशन बहुत है और इसी टेंशन में जल्दी याद कैसे करें या फिर याद कैसे करें सोचते सोचते एग्जाम आ जाते हैं और इसका परिणाम ये होता है कि वो परीक्षाओं में सफल नहीं हो पाते हैं। तो आज हम इस वीडियो में लेके आए हैं जल्दी याद करने का एक तरीका, जिसकी मदद से आप अपनी परीक्षा के लिए तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। नमस्कार, XYZ math trick channel में आपका स्वागत है। आज इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं जल्दी याद करने का एक तरीका, one way to quickly memorize। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आगे ऐसे ही वीडियोस मिलते रहेंगे। अक्सर हम लोग जल्दी याद करने के चक्कर में रटना शुरू कर देते हैं, पर यह सबसे बेकार तरीका होता है। जल्दी याद करने के लिए जो भी हम लोग रटते हैं वो हम बहुत ही जल्दी भूल भी जाते हैं। जल्दी याद करने के तरीके बहुत हैं, पर हम आपको इस वीडियो के जरिए कामयाब और जल्दी याद करने का आसान तरीका बताने जा रहे हैं। पहला, सबसे पहले तो आप अपने मन में से ये बात निकालें कि आपको कोई भी टॉपिक रट के याद करना है। अगर आप ये सोचकर चलेंगे कि आप इस टॉपिक को बड़े ही आसानी से रट लेंगे तो आप उस टॉपिक पर फोकस नहीं कर पाएंगे और ये टॉपिक आप थोड़े ही घंटों में भूल जाएंगे। इसलिए रटने का तरीका सबसे बेकार तरीका है और आप जो भी टॉपिक को याद करना चाहते हैं उस टॉपिक पर पूरा टाइम फोकस के साथ दीजिए। अब आपका कोई भी टॉपिक आसानी से और जल्दी से याद कर पाएंगे। दूसरा, किसी भी टॉपिक को याद करने से पहले आप अपने सारे अधूरे काम को ख़त्म कर दें, क्योंकि आपको अपने पढ़ाई के बीच कहीं उठ के जाना ना पड़े। एक ये भी कारण है कि अगर आप अपना कोई अधूरा काम छोड़ के पढ़ाई या याद करने बैठेंगे तो उन काम के बारे में आप याद करते समय सोचेंगे और उस कारण से भी आप अपनी पढ़ाई पर पूरा फोकस नहीं कर पाएंगे और जल्दी याद नहीं कर पाएंगे। तो आपको अपना अधूरा काम निपटा कर पढ़ाई करने के लिए बैठना चाहिए। तीसरा, अपने टॉपिक को सबसे पहले तो एक दो बार अच्छे से पढ़ें, फिर उसको आसान भाषा में अनुवाद करके समझें। ऐसा करने से वो टॉपिक आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा और आप इसे किसी और को भी समझा सकते हैं या फिर कहीं भी लिख सकते हैं। इस तरीके से भी आप अपनी टॉपिक को जल्दी याद कर पाएंगे। चौथा, जो भी टॉपिक आप याद करते हैं उसे कम से कम 2 से 3 बार बिना देखे लिखने की कोशिश करें। जब तक आप उसका सही मतलब एकदम सही नहीं लिख पाएँ तब तक उसके जवाब को समझें और लिखते रहें। पांचवा, सबसे ज़रूरी है रिवीजन। जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ें तब उसका एक बार रिवाइज ज़रूर करें। ऐसा करने से आप उस टॉपिक को कभी नहीं भूलेंगे और वो टॉपिक आपको जल्दी याद रहेगा। और हम उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूज़फुल और हेल्पफुल रहेगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों को शेयर कीजिए और अंत में इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you दोस्तों।